मैं अंकिता आपका स्वागत करती हूँ World of Physics में। आज हम पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ फोर्सेस, जो कि दो टाइप्स के होते हैं। एक होता है Contact Force और दूसरा होता है Non Contact Force. Contact Force के बारे में पहले भी हमने थोड़ा सा डिस्कशन कर लिया है, लेकिन थोड़ा सा रिवाइज कर लेंगे। और दूसरा है Non Contact Force. इसको Non Contact Force को हम थोड़ा सा डिटेल्स में आज स्टडी करने वाले हैं। ओके, Contact Force में फर्स्ट है मस्क्यूलर Force. मस्क्यूलर Force का पहले जो मैंने एग्जांपल दिया था उसी से समझते हैं। मस्कुलर Force में क्या होता है? मस्कुलर Force में एक एग्जांपल देते हैं कि गाड़ी है सपोज, और उस गाड़ी को आप क्या कर रहे हो, पीछे से पुश कर रहे हो अपने हाथों से। तो इसमें क्या हो रहा है, दो ऑब्जेक्ट्स मतलब आपके हैंड्स और गाड़ी एक दूसरे के कांटेक्ट में है, और इसमें क्या अप्लाई हो रहा है, आपके मसल्स का Force अप्लाई हो रहा है, इसीलिए इसको हम कहते हैं मस्क्यूलर Force. दूसरा है हमारा Frictional Force. Frictional Force बहुत इंपॉर्टेंट Force है, हमारे डेली लाइफ में हम इसको बहुत बार अप्लाई करते हैं, या फिर हमें पता भी नहीं है वहां वहां Frictional Force यूज होता है। जैसे कि आप रोज चलते हैं ना, हम चल, चलते हैं तो हमारे जो शूज है, शूज की ग्रिप और जो ग्राउंड है, उन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन होता है उसको हम कहते हैं Frictional Force. एक बात हमेशा याद रखनी है दोस्तों कि Frictional Force is always opposite to the direction of motion. Frictional Force इसका मतलब क्या है कि अगर आप एक डायरेक्शन में जा रहे हो, आपका मोशन जो है वो सामने के डायरेक्शन में है, तो Frictional Force कौन से डायरेक्शन में अप्लाई होगा, उसके बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में। मतलब Frictional Force और आपका डायरेक्शन ऑफ मोशन हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई होता है। ठीक है, फिर अभी हम देखते हैं Non Contact Force. सबसे पहले Non Contact Force में हम देखेंगे Gravitational Force. Force Gravitational Force सबसे पहले हमें दिया था सर इसाक न्यूटन ने। हमारे न्यूटन बाबा आ गए फिर से, राइट। तो न्यूटन के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि उनको, उन्होंने Gravitational Force को कैसे इन्वेंट किया, राइट। तो क्या होता है, हमारे जो सर न्यूटन है ये एक बार एक बड़े से एप्पल के पेड़ के नीचे जाके खड़े हो जाते हैं। तो उन्हें जब वो ऐसे खड़े होते हैं और ऐसे ही सोचते रहते हैं तो क्या होता है, एक बड़ा सा एप्पल उनके सर के ऊपर आके नीचे गिर जाता है। तो क्योंकि वो ऐसे ही सोच रहे थे और वो एक इंटेलेक्चुअल पर्सन थे, तो उनके दिमाग में ये सवाल आता है कि आखिर ये एप्पल नीचे ही क्यों गिरा, ये तो ऊपर भी जा सकता था ना, तो मेरे ही सर के ऊपर फूटना था इसको। तो जैसे उनके सर के ऊपर गिरते तो उनको बड़ा गुस्सा आता है और वो सोच में पड़ जाते हैं कि ये नीचे ही क्यों गिरा, ये नीचे ही क्यों गिरा। तो ऐसे सोचते सोचते उनको ऐसा लगता है कि हाँ नीचे कोई तो ऐसी चीज है जो इस एप्पल को अपने तरफ बुला रही है, और ये जो नीचे जो खींचने वाली जो चीज है उसी को उन्होंने नाम दिया Gravitational Force. उन्होंने कहा था सबसे पहले कि नीचे एक हमारे अर्थ के पास एक अट्रैक्टिव Force है जो हर चीज को अपने तरफ खींचता रहता है। और फिर उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट भी किए और उनको ये समझ में आया कि हाँ, हमारी जो धरती है उसके पास एक ग्रेविटेशनल, एक अट्रैक्टिव Force है जो हर चीज को अपने तरफ खींचता रहता है, राइट। तो हमें इससे क्या पता चल रहा है कि, और हमें भी, हम अभी जानते ही है Gravitational Force कि हम, हम धरती के, धरती तो हमारी गोल है, लेकिन हम धरती के ऊपर क्यों खड़े रह पा रहे हैं? Because of the Gravitational Force. वैसे ही कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट हो, ये पेन ही देख लो, पेन को अगर मैं ऐसे हवा में छोड़ दूं तो ये कहाँ जाएगा आप बताओ? नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा? नीचे जाएगा। मतलब वो नीचे ही क्यों गया? क्योंकि उसको इस पेन के ऊपर क्या हुआ है, एक अट्रैक्टिव Force एक्ट हुआ है जिसको हम कहते हैं Gravitational Force. अभी दूसरा देखते हैं Magnetic Force. इसमें दो फिनोमिनॉन है, ठीक है। एक होता है अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट और दूसरा होता है लाइक चार्ज रिपेल। जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है इसको अच्छे से समझने के लिए हम इसको कंसिडर करते हैं चार्जेस। यहाँ पे हमने लिए है पॉजिटिव चार्ज और दूसरा है आपका नेगेटिव चार्ज। दोनों अपोजिट है ना एक दूसरे से, पॉजिटिव का अपोजिट नेगेटिव। तो देखो हमारा फिनोमिनॉन क्या कहता है कि अपोजिट चार्ज अट्रैक्ट करता है। दो अगर अलग अलग चार्ज है तो वो एक दूसरे के पास आने की कोशिश करेंगे, लेकिन अगर दोनों चार्जेस कैसे हैं, सेम है, तो वो एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे। और अगर देखो दोनों पॉजिटिव चार्जेस रहेंगे फिर भी वो एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे, या दोनों नेगेटिव चार्ज रहेंगे फिर भी वो एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे। क्यों हो रहा है ये? क्योंकि क्या होता है, उन दोनों के बीच में एक Force है। जो ऊपर वाला केस है अपोजिट चार्जेस में, उसमें जो Force है उस Force को हम कहते हैं अट्रैक्टिव Force. एक दूसरे के वो अट्रैक्ट कर रहे हैं। देखो बच्चों, क्या ये दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में है? नहीं है, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे के पास आ रहे हैं। इसीलिए हम Magnetic Force को हम कहते हैं Non Contact Force. तो इसमें हमारा Electrostatic Force, इलेक्ट्रो यानी चार्ज और स्टैटिक यानी स्टेशनरी और रेस्ट।
Electrostatic Force. चलो इसको एक अच्छे से एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। क्या करना है, ये तो सबने किया ही होगा, ठीक है। एक हमने कोम लिया है और इस कोम को क्या करना है, आपको रब करना है, ठीक है। यूजुअली बालों से रब करके देखो, इसको हेयर्स के साथ रब करना है। तो क्या होता है, जब उसको हम रब करते हैं तो इनके ऊपर डेवलप होते हैं कुछ चार्जेस, और ये कौन से चार्ज है आपके, पॉजिटिव चार्ज। और जो भी दूसरी चीजें हैं उनके ऊपर कोई ना कोई दूसरा चार्ज होता है। तो हमने यहाँ पे कुछ पेपर के छोटे छोटे पीसेस लिए, घर में आप करके देख सकते हो, ठीक है। छोटे छोटे पीसेस लेने हैं आपको, पेपर के पीसेस लेने हैं। फिर क्या करना है, ये जो कोम है इस कोम को इसके पास लेके जाने की कोशिश करो, तो आपको क्या दिखेगा, यहाँ पे हो गया एक जादू। इसमें क्या होता है, ये जो पीसेस है ये धीरे धीरे इस कोम को जाके अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो पीसेस तो दूर थे, क्या इसके कांटेक्ट में थे कोम के पहले? नहीं थे, लेकिन क्यों वो एक दूसरे के कांटेक्ट में आए? Because of the Force. और उसी Force को हम कहते हैं Electrostatic Force, ठीक है। सो Electrostatic Force क्या है? It is a kind of Non contact force. Balanced Force और दूसरा है आपका Unbalanced Force. Balanced, Balanced Force जो है वो हमेशा इक्वल Force होता है, और ये जो Balanced Force है वो हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट होगा। तो तराजू जो है, ये तराजू देख रहे हैं ना आप, इसमें हमने क्या किया, दोनों साइड पे वन केजी का वेट रखा, दोनों साइड पे सेम वेट रखा। तो जब दोनों साइड में वेट सेम है तो इन दोनों पे जो Force एक्ट होगा वो Force कैसा रहेगा, सेम रहेगा। मतलब यहाँ पे Force कैसा है, दोनों के साइड पे जो Force, कौन सा Force एक्ट होगा, Gravitational Force नीचे के डायरेक्शन में। तो दोनों पे Force कैसा एक्ट होगा, सेम Force. तो जब इक्वल Force है तो हम इसको क्या कहेंगे, Balanced Force, है ना। दोनों में सेम है तो तराजू किसी एक साइड में झुकेगा क्या, नहीं झुकेगा। तो अभी ये चीजें क्या है, एक दूसरे को वो बैलेंस कर रहे हैं। तो बैलेंस कब रहेगा, जब दोनों फोर्सेस क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। ओके, देखो एक और दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, tug of war. Tug of war खेला है सबने। टग ऑफ वॉर में क्या होता है, एक रस्सी होती है दोनों साइड में, राइट, और दोनों साइड में हम ऐसे आ, एक दूसरे की दोनों दोनों साइड से क्या करते हैं, हम खींचते हैं एक दूसरे को, राइट, उस रस्सी को, और सबसे ज्यादा जोर जोर लगाएगा उसके साइड में वो क्या होता है, वो टीम क्या हो जाती है, जीत जाती है। तो ये हमारी टीम वन है और ये हमारी टीम टू है। सबसे पहले क्या होता है कि दोनों साइड के जो लड़के हैं ना, उनका Force कैसा है अभी फिलहाल, सेम है। टीम वन क्या कर रही है, Force एफ वन लगा रही है, और टीम टू क्या कर रही है, Force एफ टू लगा रही है।
दोनों एक दूसरे को टग ऑफ वॉर में खींचे जा रहे, खींचे जा रहे, खींचे जा रहे, राइट। लेकिन क्या होता है कि दोनों साइड का Force कैसा है, सेम है। तो सेम Force होने की वजह से ना रस्सी इधर जा रही है, टीम वन के पास भी नहीं जा रही है, और रस्सी टीम टू के पास भी नहीं जा रही है। क्यों हो रहा है ये? क्योंकि दोनों Force कैसे है, इक्वल है। और डायरेक्शन देखो, ये इधर खींच रहा है तो इसका डायरेक्शन इधर है टीम वन का, और इसका डायरेक्शन बिल्कुल उसके अपोजिट है। तो Force कैसा है हमारा, इक्वल, डायरेक्शन कैसा है, अपोजिट। लेकिन क्या रस्सी हिल रही है, क्या रस्सी इधर या उस डायरेक्शन में जा रही है? नहीं जा रही है। मतलब दोनों Force ने एक दूसरे को क्या कर दिया, कैंसल कर दिया। तो हमारा नेट Force क्या हो गया, जीरो, राइट। देखो Balanced Force में क्या होता है, इक्वल फोर्सेस, दोनों टीम का Force इक्वल है, अपोजिट डायरेक्शन, डायरेक्शन कैसा है, अपोजिट है, लेकिन पूरा जो नेट Force है वो क्या हो जाएगा आपका, जीरो, क्योंकि किसी एक डायरेक्शन में जा रहा है क्या Force, क्या इस Force, ये दोनों Force तो अप्लाई हो रहा है, लेकिन रस्सी ना इधर एक टीम के पास जा रही है ना दूसरी टीम के पास जा रही है, तो नेट Force क्या हो जाएगा आपका, जीरो। ध्यान में रखना है बच्चों, Balanced Force में नेट Force आपका होता है जीरो। नेक्स्ट है हमारा Unbalanced Force. यही एग्जाम्पल के साथ Unbalanced Force को समझने की कोशिश करते हैं। पहले क्या था, हमारे टग ऑफ वॉर में दो टीम तो थी, एक टीम, दोनों टीम के पास सेम मेंबर थे और दोनों क्या कर रहे थे, सेम ही Force अप्लाई कर रहे थे। मतलब आपका एफ वन और एफ टू क्या था, सेम था, इसलिए वो Force के साथ होता है आपका बैलेंस। अभी Unbalanced Force में क्या होता है कि इसमें जो एक ये जो बंदा है ये चेंज होके यहाँ पे एक हट्टा खट्टा बंदा आता है, ठीक है, बहुत मोटा सा बंदा आ गया। अभी यहाँ पे इनके टीम में एक तगड़ा सा बंदा आ गया। अभी ये बंदा जो है इसके पास बहुत Force है, तो ये बहुत जोर से खींच रहा है। तो अभी ये क्या हो गया, एफ वन जो Force है ना ये बड़ा हो गया, तो ये Force ज्यादा हो गया और ये Force क्या हो गया, कम हो गया। तो इस केस में क्या होगा, अभी Force इक्वल रहा क्या, नहीं, एफ वन का जो Force है वो हो गया ज्यादा और एफ टू का Force क्या हो गया, कम। या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि पहले तो दोनों साइड में तीन तीन टीम में तीन तीन मेंबर्स थे, एफ वन जो पहली टीम है ना उस टीम में एक मेंबर और ज्यादा आ गया, तो क्योंकि एक मेंबर ज्यादा आ गया तो अभी इनका Force ज्यादा है, तो जब ये Force एक साइड का ज्यादा हो जाएगा तो बैलेंस क्या हो जाएगा, बिगड़ जाएगा, मतलब रस्सी अभी टीम वन के पास खींची जा रही है, राइट। तो इसी को हम कहते हैं Unbalanced Force. इसमें Force कैसा रहेगा, अनइक्वल, अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट हो रहा है, ठीक है, डायरेक्शन तो अपोजिट ही है दोनों केसेस में, और जो नेट Force है वो जीरो रहेगा क्या, नहीं। क्यों नेट Force जीरो नहीं रहेगा, क्योंकि दोनों Force इक्वल है क्या, नहीं है। इस केस में एक जो Force है वो ज्यादा है, एफ टू से एफ वन का Force ज्यादा है, इसलिए वो नेट Force जीरो नहीं रहेगा। ओके बच्चों, समझ में आया क्या सबको? Thank you.